नमस्कार दोस्तों, S N electrical academy के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम यूपी Instructor में आने वाले Employability Skill के क्वेश्चनों का डिस्कशन कर रहे थे। Employability Skill के अब तक मैं चार वीडियो अपलोड किया हुआ हूँ। यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हुआ है, आप वहां से कंप्लीट वीडियो का वॉच कर सकते हैं। आप इन क्वेश्चनों को अच्छे से देखिए, इन क्वेश्चनों में से आपके यूपी Instructor के एग्ज़ाम में ज़रूर क्वेश्चन मिलेंगे। आइए दोस्तों क्वेश्चन देखते हैं। पिछली वीडियो में हम 40 तक क्वेश्चन का सॉल्यूशन किए थे, इस वीडियो में हम 41 से क्वेश्चन का सॉल्यूशन करेंगे। सॉरी, पोस्ट 42 से। 42 जो क्वेश्चन कह रहा है कि एस ए जी का पूर्ण रूप क्या होता है। एस ए जी का फुल फॉर्म जो होता है स्मॉल ग्रुप एक्टिविटी होता है और इसका दूसरा नाम जो होता है क्वालिटी सर्किल होता है। ऑप्शन जो ए है स्मॉल ग्रुप एक्टिविटी, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। और एस जी ए का दूसरा नाम आप याद रखिएगा, इसे हम क्वालिटी सर्किल भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तिरालीस नंबर, इसमें कह रहा है कि सतत सुधार प्रक्रिया में चक्र डॉट डॉट का प्रयोग किया जाता है। तो जो चक्र होता है पी डी एस ए होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चौवालीस नंबर जो क्वेश्चन है, ये तुलनात्मक अध्ययन के उद्देश्यों से दूसरी कंपनियों के व्यवसाय प्रथाओं का अध्ययन करना डॉट डॉट कहलाता है। दूसरी कंपनी से प्रथाओं का अध्ययन करना है वो कहलाता है, तो ये बेंच मार्किंग कहलाता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 45 नंबर, इसमें कह रहा है कि उत्पादन कर्मचारी एवं उनके पर्यवेक्षकों की एक स्वयंसेवक टीम जो नियमित रूप से गुणवत्ता संबंधी समस्याओं का समाधान करती है, उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम क्वालिटी सर्किल कहते हैं। और क्वालिटी सर्किल को हम एस ए जी का दूसरा नाम क्वालिटी सर्किल होता है और एस ए जी का फुल फॉर्म जो होता है स्मॉल ग्रुप एक्टिविटी होता है, यानी दोनों होगा तो ऑप्शन सी में ए और बी दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है छियालीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि प्रक्रिया प्रबंधन का निम्नलिखित में से किस से संबंधित है, यानी प्रक्रिया प्रबंधन, प्रक्रिया प्रबंधन जो होता है ये स्रोत की गुणवत्ता से संबंधित होता है। ऑप्शन जो ए है स्रोत में गुणवत्ता, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सैंतालीस नंबर, ये जो है माल्कम बाउंड्रीज राष्ट्रीय गुणवत्ता पुरस्कार निम्नलिखित में से किसके नाम पर रखा जाता है? तो ये इसी के नाम पे रखा जाता है, यानी माल्क बाउंड्रीज के नाम पे रखा जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, माल्क बाउंड्रीज राष्ट्रीय गुणवत्ता पुरस्कार के अंतर्गत कितने वर्गों के आधार पर गुणवत्ता का मूल्यांकन किया जाता है? तो ये टोटल जो वर्ग आते हैं सात प्रकार के वर्ग आते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। उनचास नंबर है, डेमिंग पुरस्कार एक डॉट डॉट पुरस्कार होता है। तो डेमिंग जो थे ये सांख्यिकी के प्रोफेसर थे। ये कब थे? 1920 से 1930 में, और ये न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में इसमें प्रोफेसर थे सांख्यिकी के। और ये डोमिंग जो पुरस्कार होता है ये किससे संबंधित होता है? तो ये जो संबंधित होता है जापानी से संबंधित होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पचास नंबर, डेमिंग पुरस्कार निम्नलिखित में से किसके नाम पर रखा गया था? तो ये जो रखा गया था ये एडवर्ड डेमिंग, इसका इनका पूरा नाम था। डेमिंग पुरस्कार जो है एडवर्ड डेमिंग जो थे इनका पूरा नाम था, तो इन्हीं के नाम पर डेमिंग पुरस्कार रखा गया था, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। और ये सांख्यिकी के प्रोफेसर हुआ करते थे। आईएसओ का पूर्ण रूप क्या होता है? इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन होता है। ऑप्शन जो बी दिया है international organisation for standardisation, option number B सही हो जाएगा। ये अंतर्राष्ट्रीय मानकों का एक स्टैंडर्ड संस्थान है और इसकी स्थापना जो की गई थी, याद रखिएगा, उन्नीस सौ सत्तासी में की गई थी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, 52 आईएसओ 9000 की मान्यता कब घोषित की गई थी? तो आईएसओ 9000 की जो मान्यता थी, इसकी आईएसओ की जब स्थापना हुई उसी समय 9000 की मान्यता मिली, यानी वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में, और उन्नीस सौ सतासी में ही आईएसओ की स्थापना हुई थी, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तिरपन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा मानक किसी कंपनी की पर्यावरण संबंधित जिम्मेदारियों का मूल्यांकन करता है? तो ये जो मूल्यांकन है आईएसओ चौदह हजार होता है। हमने कंप्लीट इस क्वेश्चन का, इसलिए ऑप्शन नंबर डी होगा, लेकिन इसको बता दें, इस, इस कंप्लीट तिरपन नंबर क्वेश्चन का हमने फर्स्ट पार्ट के Employability स्किल के फर्स्ट पार्ट के वीडियो में हमने एक टेबल दी हुई है, उस टेबल से आप इस क्वेश्चन के कंप्लीट सॉल्यूशन वहाँ से देख लीजिए। वहाँ से पूरी टेबल लिखवा दिया है हमने, वहाँ कंप्लीट मिलेगा इसका पैकेज। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है चौवन नंबर, टी क्यू एम प्रयासों की असफलता का क्या कारण होता है? टी क्यू एम का पूर्ण रूप पहले जान लीजिए, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट होता है, और इसके असफल होने का कारण है कि वास्तविक गुणवत्ता संस्कृति का अभाव होना, उच्च प्रबंधन के प्रयास एवं उनकी प्रतिबद्धता में कमी है। सी जो है सांख्यिकी नियंत्रण प्रक्रियाओं पर आवश्यकता से अधिक कम विश्वास करना, यानी सभी इसके असफल होने के कारण है। इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, Instructor के पेपर में हो सकता है पूछा जा सकता है। पचपन नंबर क्वेश्चन फार्मूला से है, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है। इसमें संबंध बताना है कि कौन सा संबंध सही है। ऑप्शन जो ए है, लाभ बराबर आय प्लस लागत, आय प्लस लागत ये लाभ नहीं होगा। बी जो है आय, आय आपकी चारों तरफ से कितनी आ रही है उसमें आप कितना लागत लगाए हैं वो जब माइनस कर देंगे तो आपको लाभांश लाभ कितना मिला वो ज्ञात हो जाएगा। यानी लाभ बराबर आय माइनस लागत, जो कि ऑप्शन नंबर बी सही है लाभ का फॉर्मूला, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन छप्पन नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है। तो इसमें संबंध आय बराबर मूल्य गुणे बेचा गया माल, यही सही है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। जब भी आप आय निकालेंगे तो मूल्य गुणे बेचा गया माल होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है संतावन नंबर, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा, ये भी फार्मूला का है। फार्मूला जो इसमें है मूल्य का मूल्य बराबर हो जाता है गुणवत्ता गुणे सेवा अपान लागत गुणे समय चक्र, तो ये भी सही है। और इसी को लागत को यहाँ लेके चले आइए और मूल्य को यहाँ, तो ये फार्मूला ये नीचे वाला बन जाएगा, गुणवत्ता गुणे सेवा बटा मूल्य, ये उठ के यहाँ चला आया और गुणे समय चक्र, और लागत जो पहले यहाँ था यहाँ चला आया, अर्थात दोनों सही है। ऑप्शन नंबर सी में दिया है ए और बी सही दोनों, यानी उपरोक्त दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अंठावन नंबर, इसमें कह रहा है कि आईएसओ 9000 प्रमाणीकरण के लाभ क्या होते हैं। तो ये 9000 आईएसओ के जितने 9 प्रकार के होते हैं, इनका सबका हम टेबल इसके Employability स्किल के फर्स्ट नंबर पार्ट में पूरी टेबल दी हुई है, वहाँ इसको आप देखिएगा तो वहाँ से अपनी कॉपी में नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। इस टेबल से एक ज़रूर Instructor के पेपर में क्वेश्चन बनेगा। ऑप्शन जो ए है कि 9000 प्रमाणीकरण के लाभ क्या है, यह उत्पादकता में वृद्धि करता है, यह लाभ में वृद्धि करता है, यह ग्राहक संतुष्टि में भी वृद्धि करता है, अर्थात उपरोक्त सही, दोनों सही, उपरोक्त सभी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनसठ नंबर, ये कह रहा है कि काइजन से क्या फायदे होते हैं। काइजन का मतलब होता है लगातार सतत किसी प्रोडक्ट में सुधार करना, जीरो, अ, त्रुटि वो मटेरियल होना चाहिए, ऐसे काइजन का ये प्रयास रहता है, इसमें बताया गया है। तो यह नुकसान को कम करता है, सही है। अगला जो है कि यह क्षेत्र उपयोग में सुधार करता है, और सी जो है यह तत्कालिक परिणाम प्रदान करता है। तो काइजन जो होता है सतत किसी प्रोडक्ट को, अ, जीरो त्रुटि करने का प्रयास करता है, तो ये नुकसान में कमी तो नहीं होगा। बी जो है क्षेत्र उपयोग में सुधार करता है, ये लगातार सुधार की बात करता है, तो ये भी नहीं होगा। सी जो है यह तत्कालिक परिणाम प्रदान करता है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, तुरंत रिजल्ट देने देता है काइजन। अगला जो क्वेश्चन है ये भी क्वेश्चन मोस्ट है, आप इसका सीआईपी का पूर्ण रूप याद रखिएगा। सीआईपी का पूर्ण रूप जो होता है कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट प्रोसेस होता है, और सीआईपी जो होता है काइजन से ही संबंधित होता है, तो कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट प्रोसेस होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन होगा।
इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा गुणवत्ता के गैर अनुरूपता के लागत के अंतर्गत शामिल नहीं होता है। तो स्क्रैप, रिकवर और प्रक्रिया नियंत्रण ये तीनों शामिल, मतलब उपरोक्त सभी गुणवत्ता के गैर लागत के अंतर्गत शामिल होते हैं। या यहाँ पूछा है कि नहीं है, यानी ये नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हम इतने ही क्वेश्चन को रखते हैं। इसका एक और पार्ट हम इस चैप्टर का, गुणवत्ता चैप्टर का हम लाएंगे, तो ये कंप्लीट गुणवत्ता चैप्टर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। इसके सभी पार्टों को आप अच्छे से देखें। इन क्वेश्चनों को यदि आप देख लेते हैं तो इन क्वेश्चनों में से ज़रूर आपके instructor, ITI instructor के Employability Skill के आपको देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी हम इस तरीके की वीडियो लाएं तो आपको सबसे पहले मिले। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।